हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Finance Wala में दोस्तों। तो दोस्तों, हम लोग बेसिक से फाइनेंस और इन्वेस्टिंग के बारे में बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता हम एडवांस लेवल तक जाएंगे। दोस्तों, हमारे चैनल बनाने का यही मकसद है कि जितने भी बिगिनर्स हैं, जितने भी नए लोग हैं जो फाइनेंशियल एडवाइस और इन्वेस्टमेंट को लेके परेशान रहते हैं कि सब जो जहाँ भी देख लो हाई फाई वीडियो दिखाई जाती हैं, हाई फाई चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन बेसिक्स क्लियर नहीं हैं। तो हम लोग ऐसा ही करेंगे दोस्तों, हम सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं बिल्कुल बेसिक्स से और अलग-अलग इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हम लेके आएंगे। हम खाली share market की बात नहीं करेंगे, म्यूचुअल फंड्स की बात भी करेंगे, अदर इन्वेस्टमेंट जो ऑप्शंस हैं आपके, अटल पेंशन योजना, N P S, S G Bs, बहुत सारे गवर्नमेंट स्कीम्स भी हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, हम पूरा का पूरा जो आपकी इन्वेस्टमेंट होगी उसको डाइवर्सिफाई करके अलग-अलग क्षेत्र में कहाँ-कहाँ आपको इन्वेस्ट करना चाहिए सब कुछ बताएंगे। तो प्लीज़ ये सब इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप हमारे चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज की वीडियो का जो दोस्तों मोटिव है वो है कि आपको बताना कि ये share market चीज़ क्या है, क्यों लोग आजकल share market के पीछे पागल हुए फिरते हैं। इसको मैं कुछ एग्जाम्पल्स के साथ आपको समझाऊंगा। जैसे कि आपको पता है, आज से पहले ये कुछ स्लाइड्स मैं आपको दिखाता रहूँगा साथ-साथ में, कि आपको पता है कि हमारे जो पुराने लोग हैं वो कहते थे, अरे भाई हम तो एक रुपये में हमारे टाइम पे तो ये आ जाता था, पाँच रुपये किलो तो बादाम होते थे, एक रुपये में तो हम लोग, हमारी तो पूरी पूरी तनख्वाह होती थी, सैलरी होती थी दस दस रुपये। लेकिन अगर आज हम देखें तो क्या दस रुपये सैलरी हो सकती है किसी की? चालीस रुपये हो सकती है। आजकल चालीस रुपये की क्या वैल्यू है, लेकिन अगर उनकी चालीस रुपये सैलरी उस टाइम पे थी, इसका मतलब चालीस रुपये की वैल्यू होगी ना। अगर हमारी वैल सैलरी आज चालीस हज़ार है और आज से साठ सत्तर साल पहले किसी बंदे की सैलरी चालीस रुपये थी, तो इसका मतलब तब के चालीस रुपये जो हैं उनकी वैल्यू तब चालीस हज़ार के बराबर थी। तो ये वैल्यू दिन ब दिन कम कैसे होती है, इसको कहते हैं दोस्तों इन्फ्लेशन, मतलब महंगाई दर। और आपको पता है पाँच से छः परसेंट, छः परसेंट तक हमारा महंगाई दर हमेशा से रहता है। अब आप मुझे बताओ कि अगर हर साल छः परसेंट के हिसाब से महंगाई दर बढ़ती रहेगी तो इसका मतलब कि जो आपके पास पैसे हैं उनकी छः परसेंट के हिसाब से वैल्यू घटती जा रही है। मान लो जो आज आपके पास सौ रुपये हैं, अगर इन्फ्लेशन रेट जिसको महंगाई दर कहते हैं वो छः परसेंट है, इसका मतलब अगले साल वो जो आपके पास सौ रुपये हैं उनकी वैल्यू नाइन्टी फोर रुपीज़ रह जाएगी।
छः परसेंट इन्फ्लेशन, महंगाई बढ़ गई। उससे अगले साल अगर फिर से छः परसेंट रहेगी तो छः परसेंट और उसमें से आपका डिप्रिशिएट हो जाएगा, तो आपके वो सौ रुपये की वैल्यू नाइन्टी फोर से घट के एटी एट रुपीज़ रह जाएगी। तो इसको कहते हैं दोस्तों इन्फ्लेशन रेट। अब क्या होता है कि हमें क्या करना है, मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपए हैं और आप चाहते हो कि मैं इसको इन्वेस्ट करूं, लेकिन एक क्या अगर इन्फ्लेशन रेट छः परसेंट है, मान लीजिए आपने उसकी एफडी करवा दी, एफडी में क्या देता है आपको चार परसेंट, पाँच परसेंट, मान लो पाँच परसेंट दे दिया उसने आपको इंटरेस्ट। अब एक साल के बाद जो इन्फ्लेशन रेट है दोस्तों वो है छः परसेंट, आपको इंटरेस्ट दे रहा है बैंक पाँच परसेंट। ओवरऑल अगर आप देखने जाओगे तो आप फिर भी एक परसेंट लॉस में ही हो। तो क्लियर कट चीज़ें ये हैं कि जो भी आपके पास अमाउंट है वो उस पर आपको इंटरेस्ट इन्फ्लेशन रेट से कम से कम ज़्यादा मिलना चाहिए। अगर आपके पास एक लाख रुपए हैं और आप कहीं भी इन्वेस्ट करते हो, बैंक में, पोस्ट ऑफिस में, किसी भी स्कीम में, अगर वो भी आपको छः परसेंट इंटरेस्ट देता है तो आप ये मत सोचिए कि मेरे को छः हज़ार रुपये तो सूद मिल गया। आप ये सोचिए कि अगले साल जो इन्फ्लेशन है वो छः परसेंट बढ़ गई तो आपको प्रॉफिट ओवरऑल ज़ीरो हुआ है। तो कहने का मतलब ये है कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करने जाएं तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आपके पैसे की वैल्यू हो, जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिले, रेट ऑफ रिटर्न मिले, वो इन्फ्लेशन रेट से ज़्यादा मिले। मान लीजिए आप कहीं पे इन्वेस्ट करते हैं, वहाँ पे आपको दस परसेंट कोई सूद देता है, इंटरेस्ट देता है, तो इसका मतलब जो आपका एक्चुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट बन रहा है वो दस माइनस छः, इन्फ्लेशन को माइनस कर दीजिए, ओवरऑल आपको इंटरेस्ट मिल रहा है चार परसेंट, आपके पैसे की वैल्यू चार परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ कि लोग share market में क्यों इन्वेस्ट करते हैं। share market में दोस्तों इसलिए इन्वेस्ट किया जाता है क्योंकि कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा जो रिटर्न, सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट share market में ही मिलता है। लेकिन दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के मन में डाउट्स या फिर कह लें कि गलत फहमियाँ होती हैं कि share market में तो भाई पैसा डूब जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। दोस्तों देखो, बे अगर आप बेवकूफ़ी के साथ इन्वेस्ट करोगे तो डूबने के चांस मैक्सिमम रहेंगे। अगर आप समझदारी के साथ चीज़ें सीख के इन्वेस्ट करोगे तो आप फ़ायदे में रहोगे 95 परसेंट। ठीक है दोस्तों, 95 परसेंट आप लोग फ़ायदे में रहोगे। अब होता क्या है, हम पूरी सीरीज़ बनाएंगे, आज तो मैं बस बिगिनिंग में आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। हम एक एक स्टेप, एक एक वीडियो बना के आपको एक एक चीज़ सिखाएंगे, सो that ये आप खुद कैपेबल हो सकें इन्वेस्ट करने में। अलग अलग जगह पे अलग अलग डाइवर्सिफाई कर देंगे हम आपकी इन्वेस्टमेंट्स को।
इन्वेस्टमेंट को डाइवर्सिफाई तो आप खुद करेंगे, कहने का मतलब इतना है कि हम आपको बताएंगे कि इतने सारे ऑप्शंस हैं आपके पास इन्वेस्टमेंट करने के, गवर्नमेंट ऑप्शंस हैं, share market भी है, अपने म्यूचुअल फंड्स भी है, सब जगह आप डाइवर्सिफाई कर सकते हो अपने पैसे को। अब कहा जाता है कि भाई share market में पैसा डूब जाता है। देखो दोस्तों, आपको मैं अभी मोटा मोटा बता रहा हूँ कि share market में बहुत तरीके से पैसा लगाया जाता है। एक होता है डिलीवरी बाइंग, मतलब आपने किसी कंपनी के शेयर भाई खरीद लिए, सौ रुपये का एक शेयर है तो आपने एक शेयर खरीद लिया, अब आपकी मर्जी है, वो तो आपके अकाउंट में आ गया। अभी अगर आप उसको दस साल तक नहीं बेचना चाहो मत बेचो, पाँच साल तक नहीं बेचना है मत बेचो, उसको कहते हैं पोजिशनल बाइंग, डिलीवरी में खरीदना। उसमें कोई रिस्क नहीं, मतलब 99% रिस्क नहीं होता, लेकिन उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं। आप कौन सा शेयर खरीद रहे हो, किस कंपनी का शेयर खरीद रहे हो। अगर आप छोटी मोटी कंपनियों का शेयर खरीदोगे जो मतलब कि जिनका प्राइस कम है, यहाँ पे कम प्राइस देख के, तो वो नहीं, अच्छी कंपनी जैसे टीसीएस, विप्रो, रिलायंस, ये बड़ी बड़ी कंपनी हैं जिनका नाम है, अच्छी कंपनियों के शेयर खरीदोगे तो आप 99% कभी भी लॉस में नहीं रहोगे। दूसरे तरीके की दोस्तों इन्वेस्टमेंट होती है इंट्राडे। इसमें क्या होता है, आपको सेम डे लेके सेम डे बेचना होता है, ये काफ़ी रिस्की होता है दोस्तों। तीसरे तरीके की ऑप्शनल जो इन्वेस्ट जो ट्रेडिंग होती है share market में, उसको कहते हैं ऑप्शंस बाइंग सेलिंग, ये उससे भी ज़्यादा रिस्की होती है। और जो मैंने आपको बताया ना ट्रेडिंग और ये ऑप्शन वाला सीन, इनको ट्रेडिंग कहा जाता है share market में। और जो आपने एक बार शेयर लेके अपने पास रख लिए खरीद के, उनको क्या कहा जाता है, डिलीवरी में खरीदना, उसको इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, ये सब चीज़ें हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे दोस्तों। तो आई होप आपको बेसिक्स जो क्लियर हो गए होंगे कि share market होता क्या है, इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं। अब हम बेसिक से अगली वीडियो में हम शुरू करेंगे, ठीक है, कि share market में क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं, किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है, ये शेयर क्या होता है, ये कैसे इनके प्राइस बढ़ते हैं, सब चीज़ें बिल्कुल बेसिक से दिखाई जाएंगी आपको हमारे चैनल पे। तो प्लीज़, और ऐसा नहीं है कि खाली share market के बारे में, म्यूचुअल फंड्स, गवर्नमेंट की काफ़ी सारी स्कीम्स हैं, उनको डिटेल में बताया जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए, सो that कि जो इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है वो आपके दोस्तों को भी मिले। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों नई अपडेट के साथ। Bye bye, take care.